नमस्कार सर क्या नाम है आपका? संतरामपाल जी महाराज से आपने नामदिक्षा कब ली? संतरामपाल जी महाराज से नामदिक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ती साथनाए करते थे? संतरामपाल जी महाराज से आपने नामदिक्षा कब ली? सर मैंने 19 दिसमबर 2011 को शंतरामपालि महाराजी से नाम दिखसा ली है सर संतरामपालजी महाराजी सरन में आने से पहले आप क्या भक्ती साधनाए करते थे जी मैं 1993 में अपने माता पिता जी को आपने शायोगी के साथ में चार धाम उत्राखंड की लेके गया था सर आप पुलिस डिपार्टमेंट से रिटाइड हैं तो आप संत्रांपाल जी म errाज की सरण में कैसे आये क्योंकि संत्रांपाल जी में माराज तो आज जेल में है सर में 2009 में वहाँ जब रिटाइर्मेंट आया था तो उसके बाद दो साल मैं ऐसे ही अपने सत्वाल महराजी के साथ जुड़ा रहा 2011 में मुझे एक संत्रामपाल जी महराज की किताब मिली वो मैं अपने घर के पास एक पंडी जी रहते थे मंदिर में हैं उन्होंने मेरे को एक भक्ति सौधागर का संदेश पुस्तक दी थी मैंने उसे पढ़ा और एक हफ़ते में मैंने उसे पढ़ करके जब इस नमबर दे रहा कि तो उस किताब में भक्तों को जो लाब गये थे उन नमबरों पे मैंने कांटेक्ट किया वहां से पर मेरे को बताया कि हाँ ये बात सही है आप उनसे नमदिक्षा ले लिजे फिर मैंने सत्लो का आथरम करोथा का नमबर था उसमें वहां फोन किया सर संत्रामपाल जी महराज से नमदिक्षा लेने से पहले आपने कई तीर्थवी किये और हंसा देश वाले पंथ सत्पाल जी महराज को भी आपने लगवक साथ से आठ साल गुरू बना कर रखा तो इन सब भक्ती साधना उसे कि आपको कोई लाब भी मिले जी सर लाब तो कुछ नहीं हुए और लाब के पिसे में कुछ जानते भी नहीं थे यही सुना था हमने लोगवेद में के जो करम में लिखा है वो ही भोगना पड़ेगा इसलिए हमने जादे इन चीजों पर गौर भी नहीं किया लेकिन जब संत्रामपाल जी महराज के सरण में आये तो तब हमको यह पता चला कि वास्तव में भक्ति करने से कुछ लाब होता है और क्यूं भक्ति करने से इसके भी से में हमें तभी पता चला जब हम संत्रामपाल जी महराज के सरण में आये सर संत्रामपल जी महराज की सरण में आने से आपको ये पता चला की भक्ती करने से लाब प्राप्त होते हैं तो क्या संत्रामपल जी महराज से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको कोई अनुवब या लाब भी मिले सर्व पार्तम तो मेरे को आद्यात्मिग्जान का पता चला शंतरामपागा जा तर्सरत के शरण माराई से कि मनुष्य का मूलお願い मौक्ष मार गए और मौक्ष जो है सचे गुरु से हो शकता है और भी हमारे सबी सास्तव में परमनित हैं यह हमको तब पता चला जब हमने संधृरम पालजी महाराज का ग्यान समझा 2010 में हमारी बड़े लटके की साःधी हुई थी 2012 तक उनके कोई संतान में हुई थी तो हमारी धर्म पतिनीने जो उसमें ग्यान नहीं ले रखे थी उन्होंने मेरे से कहा कि आप संत्रामपाल जी माराज के सरण में हों, आप उनसे क्यों नहीं प्रार्थना कर लेते हैं, तो मैंने मन ही मन प्रार्थना करें कि है प्रमात्मा, है संत्रामपाल जी माराज, आप तो सब कुछ कर सकते हैं आप हमारे बच्चे को हमारे घर में भी एक बच्चा दे दीजिए तो हमने उनी के नाम से फिर एक पाठ करवा दिया और पाठ पर साद ला करके मैंने पूरे परवार में दिया बहु को भी दिया और उसी दिन से परमात्मा ने हमें एक कन्या 2013 में दे दी उसके बाद मेरा छोटा लड़का जो था उनीस बरस का था उनीस बरस से जो है वो भरती की ट्राई करता रहा तीन चार बार वो जो है मेडिकल में आकर के फेल हो जाता है क्योंकि उसके पैरों के तलिये एकदम फ्लेट था तो पुलिस की भी उसने ट्राई की और आर्मी की भी उसने ट्राई की लेकिन वो उसी पैरों के तलिये के फेल हो जाता मेडिकल में फिर मैंने जब तेस्वें साल उसका लग गया लाश्ट साल था फिर मैंने परमात्मा चारदास की थे हैं परमात्मा अपने बच्चों को भी जो है इस मार्ग में आने से पहले मैं आप से प्रारतन करना चाहता हूँ कि इसको भी जो है सरकारी नोकरी देजिए इसके साथ के और उसको पुलिस की जगाया आर्मी में उसको सेलेक्ट कर दिया मैं उस परमात का संतरामपा जमारत का बहुत आबारे जिन्होंने मर्द मेरी हर पुकास हो नहीं और 2015 में जो है मेरी बड़े लड़के का उस सुभी नास्ता करके घर से गया था ड्यूटी में वहीं पुलिस ल मुझे यह पता नहीं था मैंने सोचा था गाड़ी चलाता है एक्सिडेंट उगर हो गया होगा कुछ लेकिन वहां पर जाकर कि जब पता चला कि वह हार्ट वह इस्पेशलिस्ट आउश्पिटल में जा रखा भरती वो रखा फिर वहां एक उन्शी के जिसके साथ वो लेकिन बाद में मैं परमात्मा की बाहने में सुना करता था कि परमात्मा अपने बच्चों को जो है रक्षा करते हैं जैसे परमात्मा ने मेरे साथ परमानित करके दिखा दिया और मेरे बच्चे को दीवन दान दे दिया मेरे को सवा पांच लोग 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 कर्चा होना पता नहीं प्रमात्मने संत्रामपाल जी माराज के किरपा से कहां चो पैसे आये मुझे खुद पता नहीं था चोटा लड़का मेरा आर्मेद में था मैंने उसको ख़बर तक नहीं कि कि बेटे ऐसे सो गया और मुझे जो है पैसो कि भी इतनी सुविदा मिल गई पता नहीं च लड़का भी ठीक हो गया और आज परमात्मा की रजा से सब कुशल है और मैं उन संत्रामपाल जी माहराज का आभारी हूँ और कर प्रार्द में करता है यह परमात्मा अपने दाश पर इसी तरह दया करते हैं सर संत्रामपाल जी महराज से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाप प्राप्त हुए, लेकिन पहले आप हंसा देश वाले पंत सत्पाल जी महराज किया थे, बहां आपको ये भी निमालूम था कि परमात्मा ऐसे कोई लाप भी देता है, तो जो सरदालो आज आपको देख रहे हैं, उनको आप क्या संदेश देना चाहोगे? सर पहले आपने हंसा देश सत्पाल जी महराज को गुरू बनाया, बाद में आपने संत्रामपाल जी महराज से नामदिक्षा ली, लेकिन आज बहुत सी दुनिया है जिसने एक गुरू बनाय हुआ है, वो ये कहते हैं कि एक बार गुरू बना लिया, तो दोवारा गुरू नहीं बनाना चाहिए। उन सब के लिए आप क्या संदेश देना चाहोगे। जब एक गुरु छे लाब नहीं होता है तो हम तुरंत दूसरे गुरु के पास जाएंगे। और जब तक हमारी संतुष्टी नहीं होगे। अब दिर्ड विश्टा है कि परमात्मा हमको मोक्ष मार्ग मिल गया है और मोक्ष करवाएंगे। संत्रामपाल जी माराज से नामदिक्षा लेने के लिए क्या करना होगा। कई चैनल आज कल संत्रामपाल जी माहराज के दया से खुले हैं और आप ससंग देखें। और ससंग के नीचे पट्टी आते हैं इन पर नंबर दिये हुएं इन नंबरों पर आप कॉंटेक्ट करें। आज संत्रामपाल जी माहराज के दया से पूरे विश्व में नामदान खुले हैं। नंबरों पर जब आप कॉंटेक्ट करेंगे तो आप जहां भी रहते हैं वहां पर आप नामदान अर्श्थल बताया जाएगा और वहां नामदान अर्श्थल पर जाकर आप नाम दिख्शा लिजे और अपना मोख्श कर रहाई हैं। धन्यबाद सर। शत्तायब शत्तायब